हेलो एवरीवन, अभी हम लोग mnemonics याद करेंगे Tendon और ligament को, क्योंकि जो animaltissue है उसमें बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। तो जैसे एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि Tendon किसका एग्जाम्पल है, ligament किसका एग्जाम्पल है, तो उसमें बहुत सारा कन्फ्यूजन होने लगता है। तो मेरे रहते आपको किस बात की डर है, तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, जो Tendon और ligament पहले आते हैं, किसमें आते हैं एग्जाम्पल? connective tissue में। किसमें आते हैं? connective tissue में। connective tissue तीन तरह के होते हैं, loose connective tissue, dense connective tissue और स्पेशलाइज्ड connective tissue. तो ये किसमें आते हैं Tendon और ligament? डेंस connective tissue में। और डेंस connective tissue में दो आते हैं, डेंस रेगुलर और डेंस इरेगुलर। तो डेंस रेगुलर और डेंस इरेगुलर। तो जो डेंस कनेक्ट, जो Tendon और ligament है वो किस में आएंगे? डेंस रेगुलर connective tissue के एग्जाम्पल है। तो इसको याद करने के लिए आसानी से ट्रिक्स है या mnemonics बोल लीजिए। क्या है? डॉक्टर, क्योंकि डॉक्टर लोग शॉर्ट्स लिखते हैं, डॉक्टर डी आर और तेली। किसी को भावनाओं को ठेस पहुंचाने के लिए नहीं लिखे हैं, बस ये ट्रिक्स है जिससे आपको आसानी से एग्जाम में अगर क्वेश्चन आए इससे तो आसानी से हो जाए। तो डी से हो जाएगा डेंस और आर से रेगुलर connective tissue और टी ई से Tendon और एल आई से यहाँ लिख देते हैं ligament. तो हो गया ना डॉक्टर तेली। तो अब हम लोग Tendon और ligament कहाँ अटैच होते हैं, किस में अटैच होते हैं वो देखेंगे। तो Tendon कहाँ अटैच होता है? Muscles to bone, muscles to bone. तो इसको याद करने के लिए ट्रिक्स है एम टी बी। क्या है? M T B. M T G नहीं, एम टी बी। हम बुक का नाम नहीं बोल रहे हैं, यहाँ बोल रहे हैं एम टी बी। तो एम से हो गया मसल्स और टी से हो गया Tendon और बी से हो गया बोन। और ligament अटैच होता है बोन टू बोन। तो इस तरह से आपको आसानी से याद हो जाएगा।